सब्सक्राइब प्रीजिये ट्रेंडिंग शीश को और बैल आइकन को दबाईए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हलो दोस्तो आज हम लोग अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं रियल मी वन की जो की ओपो ब्रैंड ने बनाया है यह मुझे पड़ा है 8,990 रुपे का मैंने जो बंगाया है यह है 3GB 32GB वेरियंट इसके साथ में मेरे पास Amazon से एक invoice आया हुआ है जो की शायद हमें समाल के रखना चाहिए हम इसन डॉट इन से मैंने इसे मंगाया था यह मुझे पड़ा है 8,990 रुपे का राइट चलिए से साइड में रखते हैं अभी यह मेरा फोन पैकेजिंग है इसके उपर भी अच्छी सी पतली सी पन्नी जो है उसकी रैपिंग में है यह यह पॉलतिन में निकालूंगा अभी कवी अच्छा केस दिखता है इसका आप देख सकते हो इसमें जो मैंने वेरियंट मंगा आप सबको जैसे आपको बताया 3GB 32GB में ने मंगाया है आईए इसकी अन्बॉक्सिंग करते हैं हम कि खुल के ने रहा है अगर आपको पैकेज मिलता तो अब उसे एकसेप्ट नहीं करिएगा क्योंकि वह यूस्ट फोन हो सकता है यह देखेए इसका एक उपर हमें एक पेपर बॉक्स मिलता है जिसके अंदर मैं आपको बाद में बताऊंगा कि क्या क्या चीज़े होती हैं इसको अभी हम साइड में रखते हैं यह हमारा नाइस गुड लोकिंग फोन क्रिस्टल ब्लैक कलर में मैंने इसको मंगाया है काफी स्मूद काफी है हैंडी फोन ही है कि पीछों साब देख सकते हैं उसमें इसके साथ में हमारे पास आता है एक फास्ट चार्जर जो की 2.0 एंपिर का रहता है और इसमें अगर आपको बताओं तो यह उपो ब्रांट के शायद आपको स्क्रीन पर दिख पा रहा होगा यहां पर इस पर ओपो भी लिखा हुआ है तो रियल में जो कंपनी है वह ओपो इस जो मैंने पेपर बॉक्स आपको बताया था पेपर बॉक्स के अंदर क्या क्या चीज़ अविलेबल है वह मैं आभी आपको खोल के दिखा देता हूँ इसके नदर सबसे पहले तो हमें जो सिम हम चहां से इंसर्ट करते हैं उसकी जो लॉकिंग की होती है वह हमको यहां पर मिली हुई है लॉकिंग की से आपकी ट्रे निकाल करके सेम और मेमरी कार्ड इसमें डाल सकते हैं साथ में आपको एक बहुत ही खुबसूरत साथ क्रिस्टल कवर मिलता है इसके साथ में जो कि बिल्कुल फ्री है से कोई एक्स्ट्रा चार्ज मेरे साथ मेरे इसमें लगा नहीं है पर्फेक्ट्लिफिट हो गया यह इसके अंदर अभी साथ में इसके साथ कुछ मैनुवल्स वगिर आपको मिलते हैं जो कि शायद ही आप लोग कभी पढ़ते हों इसे भी मैं साइड में रख देता हूं अभी ओप लेक्ट अगए अगए